Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi Note 13 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट अगर स्लो चलता है ना, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए सबसे पहले तो आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आ जाता है फ़ोन में, लेकिन हमारे को कई बार पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर अगर अपडेट नहीं रहता है ना, तो इससे हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है। सबसे पहले फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड है अबाउट फ़ोन के सामने अगर आपको ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इसे अपडेट पे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना है क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग ठीक से कभी कभार काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन का इंटरनेट स्लो चलता है। तो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको जो है सर्च, सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। रीसेट आप लिखेंगे तो थोड़ी देर में आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाता है, ये वाला reset wifi mobile and Bluetooth का, इसे आपको टैप करना है। आप ये जो तीन सेटिंग देख रहे हैं ना, वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये तीनों सेटिंग आपकी मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग के साथ रीसेट हो जाती है। आपको नीचे की साइड इसे रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। आपको इस वाले पेज पे जो है ओके का ये बटन टैप कर देना है, तो आपको नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा थोड़ी देर में network setting have been reset. इस तरीके से आपको है ना मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना। अब देखिए आपको अगला काम यहाँ पे करना क्या है, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिबूट करना है। फ़ोन को रिबूट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका mobile phone automatic switch off हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए अगला काम आपको करना क्या है, आपको जो अपने मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पे आपको टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना। रीसेट आप लिखेंगे तो थोड़ी देर में आपको नीचे की साइड एक ऑप्शन शो हो जाता है फैक्ट्री रीसेट का, ये वाला फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको जो है ना इस वाले पेज पे सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।